वीडियो पर पहली बार आए हो तो वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दे, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बाजू में दिखने वाले घंटे को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे।
दोस्तों आज के दिन जनवरी फोर्थ चीन की most famous smartphone making company Xiaomi की तरफ से एक बड़ी स्मार्टफोन लॉन्च करने जा रहा है। यानी कि आज ठीक 12 बजे ये स्मार्टफोन लॉन्च हो जाएगा और आपको मैं ऑफिशियली लाइव इवेंट भी दिखाने की पूरी कोशिश कर दिया करूंगा। भारत के अंदर बहुत ही ज्यादा जाने माने वाला series Xiaomi Redmi Note series के अंदर एक नया स्मार्टफोन आज के दिन 12 बजे जुड़ने वाले हैं। It's none another than Xiaomi Redmi Note 13, 13 Pro, 13 Pro Plus, सारे के सारे स्मार्टफोन्स ऑलमोस्ट 5G ही हो सकते हैं। यहाँ पर स्पेशली बात करें 13 Pro Plus कुछ अलग ही लेवल्स की फीचर्स इस स्मार्टफोन में मिल जाएगी। खैर first smartphone Xiaomi Redmi Note 13 launch होगा सिर्फ और सिर्फ तेरह हजार रुपए के अंदर। ये अवेलेबल आपको हो जाएगा six G B RAM one twenty eight G B internal storage के साथ। बैक साइड में हमको बढ़िया कैमरा कटआउट मिल जाएगी जो कि अवेलेबल रहेगा। Not eight plus two mega pixels की dual camera sensor back side में दिया गया है। यहाँ पर यूनिक फीचर्स बात करें तो रिवर्स चार्जिंग सपोर्ट ये स्मार्टफोन कर देगा और थ्री पॉइंट फाइव ऑडियो जैक भी ये स्मार्टफोन में दे दिया गया है। यहाँ पर one billion colours AMOLED screen support कर देगा क्योंकि ये स्मार्टफोन के अंदर Amoled डिस्प्ले दिया गया है। 6.67 इंचेस के साथ आने वाला ये स्मार्टफोन कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 के प्रोटेक्शन के साथ आपको मिल जाएगा। यहाँ पर 1000 निट्स की पीक ब्राइटनेस दी गई है। भाई साहब कितनी जबरदस्त स्मार्टफोन हो जाएगी। Out of the box Android 13 operating system हमको मिल जाएगा। यहाँ पर मीडियाटेक की डायमेंसिटी 6080 चिपसेट यूज किया गया है जो बहुत ही पावरफुल चिपसेट आप लोग कह सकते हो। 5000 एम एच बैटरी परफॉर्मेंस के साथ आने वाला ये स्मार्टफोन 33 वोल्ट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट कर लेगा। अगर बात करें इसके हायर वेरिएंट की, Xiaomi Redmi Note 13 Pro 5G variant ये 16,000 के आसपास आपको अवेलेबल हो जाएगा। ये स्मार्टफोन की सबसे बेस्ट फीचर कहे तो यहाँ पर यहाँ पर बेटर रेजोल्यूशन के साथ ये स्मार्टफोन मिलने वाला है। Eight G B RAM one twenty eight G B internal storage की प्राइस सोलह हजार रुपए के साथ होगा। तो बैक साइड में हमको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दी जाएगी। Primary camera sensor 200 mega pixels का होगा, एट प्लस टू मेगा पिक्सल्स की और दो कैमरा सेंसर दी जाएगी। ऑफकोर्स यहाँ पर बेटर कैमरा रेजोल्यूशन के साथ हमको ये स्मार्टफोन मिल जाएगा। एट एन एम थिकनेस के साथ आने वाला ये smartphone three point five M M audio jack जरूर सपोर्ट करेगा और वाटर एनएफसी रेसिस्टेंस के साथ आपको ये स्मार्टफोन मिल जाएगा। तो यूजुअली बात है एक स्मार्टफोन 5G तो होगा पर मेनली चार कलर्स के साथ अवेलेबल हो सकता है, ब्लैक, व्हाइट, वायलेट और ब्लू के साथ। यहाँ पर ये स्मार्टफोन की स्क्रीन OLED दी जाएगी जो कि प्रोड्यूस करेगा up to 1 billion colours. Usual सी बात है 6.7 इंचेस की डिस्प्ले, कॉर्निंग ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन और 1920 हर्ट्ज की high frequency PW dimming feature इस स्मार्टफोन में दिया गया है, जो कि आई कंफर्ट मोड के साथ आ जाएगा। ऑफ कोर्स स्मार्टफोन में हमको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने के लिए मिल जाएगा, एनएफसी फीचर वगैरह रहेगी। सबसे अच्छी बात ये स्मार्टफोन के अंदर 16 मेगापिक्सल्स की पंच होल सेल्फी कैमरा दी गई है। प्रोसेसर बहुत ही पावरफुल होगी क्योंकि स्नैपड्रैगन की क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 7s जेन 2 वाला चिपसेट ये स्मार्टफोन में यूज किया गया है, जो कि आएगा जीपीयू एड्रिनो एड्रेनो 710 के साथ। भाई साहब गेमिंग एक्सपीरियंस तो काफी बढ़िया होगा और बैटरी परफॉर्मेंस भी बहुत ही बढ़िया होगा क्योंकि 5100 mAh बैटरी परफॉर्मेंस के साथ आने वाला ये स्मार्टफोन के अंदर 67 वोल्ट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट मिल जाएगी। दोनों स्मार्टफोन को कंपेयर करेंगे तो Xiaomi Redmi Note 13 Pro Plus से आपकी दिमाग की बत्ती हिल जाएगी, क्योंकि बात करेंगे Xiaomi Redmi Note 13 Pro Plus की, यहाँ पर शुरुआती वेरिएंट 25 से 28,000 के आसपास हो सकता है। मैं बात कर रहा हूँ twelve G B RAM two hundred fifty six G B internal storage की। ये हायर वेरिएंट के अंदर शायद सिक्सटीन जी बी ऑफ रैम भी मिल जाएगा। यहाँ पर मेनली बैक साइड में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया गया है, 200 प्लस 8 प्लस 2 मेगा पिक्सल्स की कैमरा सेंसर। जी हाँ, ये भी वाटर रेजिस्टेंट, एनएफसी और रिवर्स चार्जिंग को भी सपोर्ट करेगा। सबसे अच्छी बात है स्मार्टफोन के अंदर ओएलईडी स्क्रीन दिया गया है जो कि प्रोड्यूस करेगा 68 बिलियन कलर्स को। भाई साहब इतनी जबरदस्त स्क्रीन क्या ही बताए। 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट इस स्मार्टफोन में दी जा रही है। नॉर्मल सी बात है 120 हर्ट्ज के साथ आने वाला ये स्क्रीन 6.67 इंचेस बड़ी होने वाली है। स्क्रीन के प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन दी गई है। यहाँ पर अलग बात कही है 1800 नीट्स की पीक ब्राइटनेस और curve display Dolby Vision HDR ten plus दी जाने वाली है। Of course punch hole camera setup हमको देखने के लिए मिल जाएगा। यूएफसी 3.1 की स्टोरेज ये स्मार्टफोन में मिलने वाली है। नॉर्मल सी बात है ये स्मार्टफोन तो 5G तो होगा ही और यूएसबी टाइप सी पोर्ट के साथ हमको ये स्मार्टफोन अवेलेबल हो जाएगा। दोनों स्मार्टफोन में जो सेम था ये स्मार्टफोन में भी सेम होने वाला है, वो होगा 16 मेगापिक्सल्स की punch hole selfie camera. MIUI 14 के साथ आने वाला ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 के साथ रहेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम रहेगा मीडियाटेक की डायमेंसिटी 7200 अल्ट्रा प्रोसेसर ये स्मार्टफोन में दी जाएगी, जो कि जीपीयू माली जी सिक्स वन टेन के साथ आपको मिल जाएगा। I P sixty eight की रेटिंग भी इस स्मार्टफोन में मिल जाएगी और 5000 एम एच बैटरी परफॉर्मेंस के साथ 120 वोल्ट की अल्ट्रा फास्ट चार्जिंग सपोर्ट। आप लोग मेरे को कमेंट्स बॉक्स में जरूर बता सकती हो कि तीनों स्मार्टफोन्स के अंदर आपकी सबसे बेहतरीन स्मार्टफोन कौन सी होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, बस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। मैं मिलता आपको और एक वीडियो के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।